हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल, बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे cv selection के बारे में। कंप्लीट वीडियो है ये, देख लेना। cv selection के सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। cv selection क्या होते हैं, cv selection कैसे काम करते हैं, किन किन बातों को ध्यान में रखना है, किस तरह की सावधानियां बरतनी है, cv selection कितने तरह के होते हैं। जब भी कहीं से कॉल आता है कि सर आपका Cv सिलेक्ट हो गया है, आप इस जॉब के लिए, इस पोजीशन के लिए आप योग्य हो, आप जा सकते हो, आपको इतने पैसे देने हैं, ये ये प्रोसेस है, तो आपको इसमें से कैसे फिल्टर करना है, कैसे समझना है कि ये जेन्युइन है या फेक है, क्योंकि नॉलेज बहुत ज़रूरी है दोस्तों। दोस्तों क्या है ना, पैसे के पीछे, जॉब के पीछे, नेम एंड फेम के पीछे हम जितने भागेंगे उतना ज़्यादा वो हमसे दूर जाएगा। लेकिन नॉलेज को इम्प्रूव जब करेंगे, हम उस लायक बनते हैं, नॉलेज को हम इम्प्रूव करते हैं, तो नेम एंड फेम, पैसा, सब कुछ, नौकरी हमारे पीछे भागती है। इसीलिए कुछ नॉलेज अगर मिलता है, कुछ ऐसी चीज़ें सीखने को मिलती है, तो उसको कंप्लीट देखना चाहिए, समझना चाहिए, उसको अपने नॉलेज को इम्प्रूव करना चाहिए। तो इसी नॉलेज को मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। सारे डाउट्स, सारे प्रॉब्लम्स हैं ना आपके जो दिमाग में चलते हैं, आप कंफ्यूज्ड हो जाते हो कि भाई ये फेक है, जेन्युइन है, क्या है, cv selection kya hota hai, मुझे कुछ समझ नहीं आ रही है। आप उनसे पूछते हो, उनसे पूछते हैं, दोस्तों से पूछते हैं, तो कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को देख लो, आपकी सारी डाउट्स क्लियर हो जाएगी। सब कुछ मैं इस वीडियो में कंप्लीट बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देख लीजिए, बहुत काम आएगा। आइए सीधा शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। हेलो दोस्तों, मेरा नाम शहाब है और कंटिन्यू मैं हमेशा आपको वीडियो देता हूँ, नॉलेज इंप्रूव करता हूँ जॉब के रिगार्डिंग, स्पेशली जीसीसी कंट्रीज़ में, जैसे दुबई, सऊदी, ओमान, कतर, बहरीन, ऐसे कंट्री में, Abroad कंट्री में कैसे जॉब को फाइंड आउट करना है, Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग वीडियो देता हूँ, हर तरह की बातें करता हूँ। इस वीडियो में कंप्लीट cv selection के बारे में बात करने वाला हूँ। सबसे पहली बात, cv selection कितने तरह के होते हैं। देखो, कुछ इसमें आप समझने की कोशिश करो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। आप ऑनलाइन किसी पोर्टल पे, जैसे इंडीड पे, नौकरी डॉट कॉम पे, इस तरह के पोर्टल पे आप अप्लाई करते हो, वहाँ से कॉल आता है कि सर आपका Cv शॉर्ट लिस्टेड है, आप सिलेक्टेड हो, इस जॉब, इस पोजीशन के लिए आप योग्य हो, आप जा सकते हो, आपकी इंटरव्यू ये है, आप पूरा शेड्यूल तय करते हैं, आगे की प्रोसेस बताते हैं। दूसरा cv selection ये होता है कि किसी ऑफ किसी मैनुअल जॉब कंसल्टेंसीज के पास जाते हो चल के, आप खुद ही चल के जाते हैं, जैसे मुंबई में बहुत सारा, अ, जॉब कंसल्टेंसीज है, उसके पास जाते हैं, आप अपना Cv पेपर को, वहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को, जो फोटोकॉपी है, जो जीरोक्स कॉपी है, उसको आप जमा करते हो उस काउंटर पे, और उसके बाद उस फोटोकॉपी को, उस डॉक्यूमेंट्स को वो स्कैन करके उस कंपनी में भेजते हैं और कंपनी उसको वेरीफाई करती है। कंपनी अगर इम्प्रेस हो जाती है, लगता है कि हाँ आप इस, इस जॉब के लिए लायक हो, योग्य हो, तो आपको शॉर्टलिस्ट करके फिर उस जॉब कंसल्टेंसीज को इन्फॉर्म करती है और जॉब कंसल्टेंसीज आप, आपको कॉल करेगी कि आप जो है सिलेक्टेड हो गए हो, आपका नेक्स्ट इंटरव्यू जो है स्काइप पे या फ़ोन पे कब होगा, वो सब शेड्यूल तय करती है। और तीसरा cv selection ये होता है कि जब भी आप किसी ऑफलाइन या किसी जॉब कंसल्टेंसीज में जाते हो, आप अपना Cv देते हो, तो क्लाइंट इंटरव्यू के लिए कोई क्लाइंट इंटरव्यू, कोई इंटरव्यूअर आने वाला है, जैसे सऊदी अरब से कोई इंटरव्यूअर आने वाला है, दुबई से आने वाला है, एक इंटरव्यू डेट है, उस इंटरव्यू में आप शामिल हो पाओगे नहीं हो पाओगे, आप सिलेक्टेड हो नहीं हो, उसके लिए उससे पहले एक शॉर्टलिस्ट करते हैं Cv, और उस शॉर्टलिस्ट करते हैं, फिल्टर करते हैं, उसमें से जो बेस्ट लगता है, जो एक्सपीरियंस्ड बंदा लगता है, जो उनकी रिक्वायरमेंट होती है, उसके, उसके अनुसार अगर आपकी Cv है तो आपकी Cv सिलेक्ट हो जाती है और आप उस इंटरव्यू को फेस कर पाते हो। आपको कॉल जाती है कि सर आप इंटरव्यू दे सकते हो इस डेट में। तो ये कुछ तरीके हैं cv selection, सभी को cv selection ही बोलते हैं, ठीक है ना। सभी में शॉर्टलिस्ट किया जाता है और Cv को सिलेक्ट किया जाता है। एक डायरेक्ट कंपनी में, एक जो है किसी ऑनलाइन जॉब पोर्टल के थ्रू, और दूसरी एक जॉब कंसल्टेंसीज के थ्रू, और एक है इंटरव्यू के लिए। ये तो हो गया कि इस तरीके से इतने प्रकार हैं cv selection होते हैं। अब बात कर लेते हैं कि आप कैसे आप उसको रिकॉग्नाइज करोगे, कैसे आप उसे पहचानोगे, कैसे समझोगे कि ये फेक है या एक जेन्युइन है। देखो, अगर आप, आप कैसे अप्लाई आपने किया है, किस पोर्टल के माध्यम से, किस माध्यम से, ये डिपेंड करता है। जो ऑनलाइन कुछ पोर्टल है जो जॉब प्रोवाइड करती है, जो ऑनलाइन पोर्टल जैसे इंडीड हुआ, नौकरी डॉट कॉम हुआ, बहुत सारे हैं। तो कितना जेन्युइन वेबसाइट है, कितना जेन्युइन जॉब पोर्टल है, इस पर डिपेंड करता है। और कभी भी मैं आपको सजेस्ट करता हूं हमेशा, कभी भी ऑथराइज्ड जो ब्रांडेड है, जो बड़ी है, जिसका नेम फेम है, ऐसे जॉब पोर्टल के माध्यम से अगर ऑनलाइन अगर आपको अप्लाई करना है तो कीजिए। उसमें चांसेस कम रहते हैं, कम हो जाते हैं कि आपको किसी फेक कॉल्स के या किसी फेक किसी ट्रैप में ना आप आ जाओ, ऐसे में चांसेस कम हो जाते हैं। तो अगर आप इंडीड या नौकरी डॉट कॉम के द्वारा हो, मैं इंडीड या नौकरी डॉट कॉम का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, ये प्रमोशनल वीडियो नहीं है, आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ। तो ब्रांडेड अगर आप जॉब पोर्टल के माध्यम से अगर आपने कहीं अप्लाई किया है, वहाँ से कॉल आती है, तो कभी भी एक चीज़ ध्यान रखना कि किसी भी दुनिया की किसी भी कंपनी में जब भी आपका cv selection होता है, कभी भी सिर्फ आपके पेपर देखकर वहाँ से ऑफर लेटर नहीं आता है। हमेशा आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू होगा, होना ही है, चाहे फ़ोन पे हो या स्काइप हो। मैक्सिमम वो कोशिश करेंगे आपसे वीडियो कॉलिंग बात करने के लिए, इंटरव्यू लेने के लिए। होता क्या है ना, cv selection वैकेंसीज क्यों आती है? क्योंकि होता क्या है कि अगर बहुत लार्ज क्वांटिटी में अगर वैकेंसीज है किसी कंपनी के पास, किसी बड़ी कंपनी है या छोटी कंपनी है, उसके पास बहुत ज़्यादा तादाद में, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में वैकेंसीज है, उसके पास 50, 25, 100, 200 वैकेंसीज कंपनी एक बार में आउट कर रही है, ऐसे में cv selection कभी नहीं होता। इस चीज़ को ध्यान रखना। वो कभी भी इंटरव्यूअर, वो कंपनी के का कोई रिप्रेजेंटेटिव आता है, कोई इंटरव्यू आता है, इंटरव्यू लेता है लाइव, ठीक है ना, आपका लाइव इंटरव्यू होगा और बैठाकर टेबल टॉक होगा, वहाँ से आपकी सिलेक्शन होगी। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कंपनी को बहुत ही कम क्वांटिटी में, जैसे दो क्वांटिटी है, दो वैकेंसीज है, किसी कंप्यूटर ऑपरेटर को एक कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए, दो चाहिए या पांच चाहिए, एक क्रेन ऑपरेटर चाहिए, एक वेल्डर चाहिए, एक कंप्यूटर ऑपरेटर चाहिए, उसके लिए तो भाई वहाँ से कोई कंपनी का बंदा या कंपनी का रिप्रेजेंटेटिव तो नहीं आएगा इंडिया एक या दो बंदे को हायर करने के लिए। उसके लिए ही cv selection होता है कि चलो cv selection ले लो, इसका स्काइप पे इंटरव्यू ले लो, उसका डॉक्यूमेंट्स मंगा लो, वो लोग रीड करते हैं, उस डॉक्यूमेंट्स को, आपके Cv को पढ़ते हैं, इम्प्रेस होते हैं, उनको अगर जेन्युइन लगता है तो उस जॉब कंसल्टेंसीज को वो कॉल करते हैं कि इस बंदे को सिलेक्टेड है, इसको लेकर आओ, इंटरव्यू लेना है इस डेट में। तो आपका एक इंटरव्यू का एक शेड्यूल तय किया जाता है। ये मेरी बात को नोट करना, आप ध्यान देना, नहीं तो मिस हो जाएगा, फिर समझ नहीं आएगी। तो कभी भी जो लार्ज क्वांटिटी होता है ना, जो बहुत ज़्यादा क्वांटिटीज़ में, अ, वैकेंसीज आ रही है, ऐसे में कभी भी cv selection नहीं होता है। जो कोई कंपनी है कम क्वांटिटी में चाहिए, दो चार पाँच बंदा चाहिए, उसके लिए वहाँ से पूरी टीम को नहीं भेजेगा, नहीं भेजता है वो लोग, cv selection के माध्यम से होता है। तो cv selection ये ऐसे होता है, जो cv selection है उसका प्रोसेस यही होता है। अब एक है कि जॉब कंसल्टेंसीज के माध्यम से आपने अप्लाई किया जॉब कंसल्टेंसीज में किसी मैन पावर के पास, जैसे एशिया पावर के पास चले गए, इंडोमान के पास चले गए, या साउंड लाइन है, बहुत सारे हैं मुंबई में जॉब कंसल्टेंसीज। ये प्रमोशनल नहीं है, आपको समझाने के लिए बोल रहा हूँ। तो ऐसे में गए, वैकेंसीज निकाला है, वहाँ पे वैकेंसीज असाइनमेंट Abroad में आप देखोगे cv selection क्लियर लिखा रहता है। इट मीन्स कि आपको पेपर डॉक्यूमेंट्स जमा करना है, उस डॉक्यूमेंट्स को वो लोग मेल करेंगे, मेल करने के बाद कंपनी में जाएगी, कंपनी वहाँ से शॉर्टलिस्ट करके फिल्टर करके आपको नहीं कॉल करेगी, कभी भी जॉब कंसल्टेंसीज को कॉल करेगी, आपको कॉल नहीं करेगी। जॉब कंसल्टेंसीज वाले आपको कॉल करेंगे, सर आपका Cv सिलेक्टेड है, आप शॉर्टलिस्टेड हो, इस काम के लिए आप जा सकते हो, उस लायक हो। एक ये तरीका हो गया, एक ऑनलाइन तरीका हो गया। अब बात यहाँ ये आती है कि इससे भी क्लियर नहीं होता है कि ये फेक है कि जेन्युइन है। जो मैंने बात बताया इससे भी बहुत हद तक क्लियर नहीं है। तो उससे आगे की बात सुनो, आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है, कैसे रिकॉग्नाइज करना है। कभी भी देखो, Cv आपने किसी ऑनलाइन कहीं आपने वैकेंसी देख लिया, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, कोई Social media पे, सोशल प्लेटफॉर्म पे आपने देख लिया कि भाई ये, ये पोजीशन के लिए आपने अप्लाई कर दिया, क्विकली एकदम अप्लाई किया और क्विक वहाँ से रिस्पॉन्स आ गया और तुरंत जो है आपको एक छोटा सा इंटरव्यू लिया नहीं लिया कुछ पता नहीं, और ऑफर लेटर आपके पास आ गया और सैलरी बहुत मतलब बढ़ा चढ़ा के उस उन लोगों ने दिया हुआ है। आपकी क्या मार्केट वैल्यू है वो आपको पता है। अगर आप एक कंप्यूटर ऑपरेटर हो या क्रेन ऑपरेटर हो, इंजीनियर हो, लेबर हो, हेल्पर हो, तो आपकी मार्केट वैल्यू क्या है सऊदी अरब के अंदर, कुवैत के अंदर, दुबई के अंदर, आपको पता है। अगर 1500 रियाल या 1500 दिरहम या 1500 डॉलर आपकी मार्केट वैल्यू है, तो 2500 ऑफर लेटर क्यों मिलेगा भाई मुझे? ये तो सबसे बड़ी बात तो यहीं आके ख़त्म हो जाती है कि ये फेक है। एक बढ़ा चढ़ा करके आपको बहुत ज़्यादा ये फैसिलिटीज़ मिलेगी, वो फैसिलिटीज़ मिलेगी, नहीं, ये सब फेक है। एक अट्रैक्ट करने का एक तरीका है। कभी भी जेन्युइन जो वैकेंसीज होती है आपसे बहुत ही आपको डिफ़िकल्ट लगेगा कि भाई कितना हार्ड इंटरव्यू मेरा ये ले रहा है या क्या-क्या सवाल पूछ रहा है। कभी भी विदाउट इंटरव्यू, विदाउट और इंटरव्यू भी होता है ना, जो फेक इंटरव्यू है कभी भी अंदर नहीं घुसेगा, मतलब कि जो आपका काम है उसमें बहुत डीपली नहीं जाएगा, ऊपर ऊपर से बात कर लेगा कि भाई आपने पहले कहाँ काम किया, क्या काम किया, आपका क्या हॉबी है, आपका क्या नेम है, आपकी प्रीवियस सैलरी कितनी थी, ये बस बातें करके आपके साथ जैसे कि इंटरटेन कर रहा है, बात करके रख देगा, आप यू आर सिलेक्टेड. तो ये सब फेक है। कभी भी इंटरव्यू होता है डीपली वो घुसेगा अंदर में कि कहाँ तक आपकी नॉलेज है, क्योंकि आप जिस फील्ड से हो उसी फील्ड का कोई सीनियर, कोई एक्सपर्ट आपसे बात कर रहा है, तो आपको तो यूं ही छोड़ने वाला नहीं है। तो ये सब कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं जिसे आप एनालाइज कर सकते हो। कहीं एक क्लियर नहीं लिखा हुआ है कि ये फेक है कि जेन्युइन है। आपको आइडेंटिफाई करना है, आपको समझना है। इसलिए नॉलेज को बढ़ाओ, नॉलेज को इम्प्रूव करो। आप जितना नॉलेज को इम्प्रूव करोगे उतना ज़्यादा आप आगे चांसेस नहीं रहेगा कि किसी ट्रैप में आ जाएं, फंस जाएं। तो मैंने क्या बताया, cv selections तीन चार तरह से होते हैं। एक ऑनलाइन होते हैं, एक ऑफलाइन जो जॉब कंसल्टेंसीज होते हैं उनके माध्यम से होते हैं। डायरेक्ट किसी कंपनी के पोर्टल पे आपने उसके करियर सेक्शन में जाकर आपने अप्लाई कर दिया, वहाँ होते हैं। ये कुछ तरीके हैं, लेकिन आइडेंटिफाई करना, उसको रिकॉग्नाइज करना, ये आपके, आपका विवेक के ऊपर, आपकी बुद्धि के ऊपर, आपकी जो स्मार्टनेस है ना उसके ऊपर ही डिपेंड करता है कि आप कितने स्मार्ट हैं, कितना जल्दी उसको फिल्टर कर लेते हैं, रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि ये फेक है या जेन्युइन है। और दूसरी बात कि कभी भी बढ़ा चढ़ाकर जो सैलरी है, आपकी जो मार्केट वैल्यू है, आपकी जो एक्सपेक्टेशंस है, उससे बहुत ज़्यादा दुगुना अगर कोई ऑफर लेटर आ रहा है तो उस पर ट्रस्ट नहीं करना है। cv selection होता है, रियल में होता है, सब कुछ होता है। cv selection क्यों होता है मैंने आपको बता दिया कि बहुत ही कम क्वांटिटी में, बहुत ही कम आ, मतलब तादाद में जो वैकेंसीज है, दो चार पाँच ऐसी कुछ वैकेंसीज है कंपनी की, ऐसे में कंपनी दे देती है कि भाई आप cv selection ही कर लो, चलो उसके लिए पूरी पैनल, पूरी टीम को जाने की ज़रूरत नहीं है, उसका एक्सपेंसेस भी कंपनी जोड़ती है, बहुत सारे रीजन्स होते हैं। तो ये चीज़ होता है cv selection का। आई थिंक आपको कुछ समझ आया होगा। अगर इसके बारे में और डीपली अगर आपको चाहिए, कुछ बातें आपको लग रहा है कि मिसिंग है, नहीं समझ आया, मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए, इससे आगे की बात मैं आपसे करूंगा। इस वीडियो को लाइक कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। हमेशा एक अच्छी बातें, इम्प्रूवमेंट, जॉब के रिगार्डिंग, करियर के रिगार्डिंग, Gamca मेडिकल के रिगार्डिंग, वीडियो देता हूं। गमका मेडिकल पे मैंने बहुत वीडियो बना रखा है। उस अगर आपको गमका मेडिकल से रिगार्डिंग कुछ आपको डिफ़िकल्टीज आ रही है, समझ नहीं आ रही है, तो उस पूरे प्लेलिस्ट का लिंक मैं इस वीडियो में दे दूंगा, वहां जाकर देखिए। गमका मेडिकल के रिगार्डिंग हर तरह के वीडियो आपको मिल जाएंगे, वहां से आप अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों चलता हूं, आप अपना ख्याल रखिए। इस वीडियो को वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।